हेलो फ्रेंड्स, matar mushroom की सब्ज़ी तो आपने कई बार बनाई होगी, खाई होगी, पर आप इस तरीके से नहीं बनाए होंगे। ये बिल्कुल झटपट पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही लाजवाब बनती है। इसे बैचलर चाहे तो आसानी से बना सकते हैं, जिनके पास कम टाइम होता है या ऑफिस गोइंग है, उनको खाने का मन कर रहा है कुछ चटपटा, और वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल mushroom की सब्जी। तो चलिए बनाते हैं झटपट से झट से आ, मटर और mushroom की सब्जी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पर मैंने 400 ग्राम mushroom लिया है। ये बहुत फ्रेश फ्रेश थी, जब मेरे हस्बैंड लेकर आए थे ना, ये काफ़ी फ्रेश थी। एक दिन के बाद मैं बना रही हूँ इसे। तो mushroom को मैंने सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लिया है तीन से चार पानी से, और जो ऊपर वाली हार्ड पार्ट होती है उसे भी कट कर लिया है। और बड़े वाले mushroom को मैंने चार पार्ट में डिवाइड किया है और जो छोटे वाले हैं उसे दो पार्ट में। और यहाँ पर मैं कुछ प्याज ली हूँ, तो यहाँ पर मैंने करीबन चार प्याज लिया है, जिसे रफली छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा बड़ा टुकड़ा नहीं है, अगर आप बड़े टुकड़े भी रखेंगे तो भी ये चलेगा। आप चाहे तो चार भाग में भी डिवाइड करके डाल सकते हैं। अगर आप ग्रेवी थोड़ी पतली चाहते हैं, थोड़ी मसालेदार चाहते हैं तो आप छोटे टुकड़े कट करें। और यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिया है, टमाटर को भी बीच से बस कट कर लिया है। एक तरफ गैस पर मैंने एक कुकर लिया है जिसमें आधा कप मैं ऑयल डाल दे रही हूँ। और जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और गर्म वाले तेल में हम एक चम्मच जीरा, तीन से चार मैंने सूखा लाल मिर्च और यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर खड़े मसालों में तीन मैंने हरी इलायची ली है और मैंने पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ ली है, जिसे मैंने डाल दिया है ताकि तेल में ये भी हल्का सा पक जाए। और इसमें जो हमने रफली कट करके चार प्याज रखे थे ना, वो भी हम इसमें डाल लेंगे। साथ में हम mushroom डाल लेंगे और ये हम डायरेक्ट mushroom डालेंगे, हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। आज हम इस matar mushroom की सब्ज़ी को बहुत ही यूनिक वे में बनाएंगे और झटपट बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। और इसी आ, मैंने mushroom में ही, कुकर में ही डाल लिया है। mushroom के साथ एक इंच अदरक को घीस के मैंने लिया है। साथ में जो हमने टमाटर को स्लिट करके रखा है कट करके, वो भी हम डाल लेंगे। और मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच, छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है। और साथ में मैं इसमें एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर भी लिया है। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया, आप चाहें तो तीखी वाली मिर्च का भी ले सकते हैं। और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक ऐड कर देंगे।
और बस इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, उससे ज़्यादा हमें इसमें कुछ नहीं करना है। बस अच्छे से ये जो मसाले हैं ना वो अच्छे से कोट हो जाए सभी mushroom पर और सभी प्याज पर अच्छे से कोट हो जाए। बस हमने मिक्स कर लिया है और इसमें हम बिना कुछ पानी ऐड किए, बिना कोई और मसाले ऐड किए इसमें हम करीबन तीन विसल लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम को हाई रखा है और हाई फ्लेम पर हम तीन विसल इसे लगा लेंगे। तीन विसल के बाद इसे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ किस तरह से ये बनकर तैयार हुआ है। mushroom में बहुत सारे पानी होते हैं तो इसीलिए इसी पानी से ये पक गया है। तो बस इसमें जो हमने टमाटर डाले हैं ना, टमाटर भी अच्छे से गल गया है, प्याज भी अच्छे से गल गए हैं। तो हमने जो इसमें टमाटर डाले थे ना, उसके सारे छिलके हम निकाल लेते हैं, क्योंकि ये तो गलेगा नहीं, आ, ये कुछ होगा नहीं, ऐसे ही चमड़े चमड़े से इसमें रहेगा। तो मैंने चारों टमाटर को अच्छे से निकाल लिया है। प्याज भी आप देख सकते हैं सॉफ्ट हो गया है। आप कहेंगे कि मटर कहाँ है, तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रोजन वाला मटर है, इसलिए मैंने पहले ऐड नहीं किया था, इस स्टेज पर मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश वाले मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप जब mushroom को हम सीटी लगा रहे हैं, विसल लगवा रहे हैं, उसी वक्त डालिएगा। ये फ्रोजन वाली है तो फ्रोजन वाली थोड़ी सी पकी हुई होती है, इसलिए मैं इस स्टेज पर डाल रही हूँ। गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और यहाँ पर कुछ सूखे मसाले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, साथ में एक बड़ा चम्मच फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए, इसको और अच्छा फ्लेवर देने के लिए, क्योंकि हमने इसमें कुछ मसाले तो ऐड किए नहीं हैं, तो मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ मीट मसाला। अगर आपके पास मीट मसाला, चिकन मसाला, चाहे छोले मसाले हैं ना, आप वो भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड किया था और इसे लो फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए जब तक पानी सूखे तब तक इसे हमें पकाना है। तो करीबन मुझे 10 मिनट लगे हैं इसे पकाने में। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं मसाले जो हैं, ग्रेवी जो है वो गाढ़ी हो गई है। तो मैं इस स्टेज पर डाल दूँगी धनिया पत्ते और मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें कसूरी मेथी डाला है और मैंने तीन से चार के करीब मैंने स्प्लिट किए हुए हरी मिर्च डाला है। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके एक मिनट तक और पका लेंगे। ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा, लाजवाब सा सब्जी तैयार है और इसे कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं सब्जी ने ऑयल को रिलीज़ कर लिया है और देखने में ये कितना अच्छा लग रहा है सब्जी और सच में ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है।
और ये झटपट बनने वाली भी है तो कोई बैचलर्स है वो भी इस सब्ज़ी को आराम से बना सकते हैं और खा सकते हैं। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, देखने में कितना स्वादिष्ट लग रहा है फ्रेंड्स, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट है। आप एक बार इस तरह से बनाएंगे ना, आपकी समय भी बहुत बचेगी और सबको बहुत पसंद आएगी। बार बार इसी तरह से मटर पनीर बनाने को घर में डिमांड होगी। तो अगर आपको हमारी आज की मेहनत अच्छी लगी हो, रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की न्यू और इंटरेस्टिंग और टेस्टी रेसिपी के साथ।